नमस्कार साथियों आप सवी का स्वागत करता हूं अपने यूटूब परिवार MRS study में तो यहां पर हम लोग बात करेंगे आज डिफरेंस जानेंगे लैप जॉइन्ट और बट जॉइन्ट के बारे में तो देखो लैप जॉइन्ट क्या होता है यह लेस स्ट्रॉंग होता है एज कंपेर टू बट जॉइन्ट के कंपरिजन में लैप जॉइन्ट कमजोड होता है और बट जॉइन्ट थोड़ा स्ट्रॉंग होता है लैप जॉइन्ट से लैप जॉइन्ट में जो कवर प्लेट्स होते हैं वो यूज नहीं किये जाते हैं बट बट जॉइन्ट में कवर plates use किये जाते हैं, number of rivets required is less in lap joint and number of rivets required more in butt joint, जो length होता है हमारा rivet का वो less required होता है as compared to butt joint but जो length होता है rivet का वो ज्यादा होता है जो joint होता है वो less costly होता है जो हमारा lap joint होता है और जो butt joint होता है वो थोड़ा costly होता है बात किया जाए कि lap joint और butt joint in figure कैसे हम लोग देखाएंगे तो इन figure अगर lap joint की बात किया जाए तो यह आपका एक प्लेट हो गया और एक यह आपका प्लेट हो गया ठीक है अब यह दोनों प्लेट को अगर हम लोग जोडते हैं एं। के तो इस तरिके से कुछ इस तरीके से जो हम लोग जोडेंगे तो यह जो connection हो गया यह हमारा कर लाएगा lap joint यह जो connections आपने figure में देखा यह क्या हो जाएगा यह आपका lap joint जो है हो जाएगा ठीक है अगर butt joint के बारे में बात किया जाए अगर कोई बोले कि butt joint का बताईए तो यह आपका मालो plate है ठीक है और यह another plate है उसमें क्या होगा कि हम लोग cover plate डालेंगे cover plate जो है हम लोग दो उपर में भी एक डाल सकते हैं और एक नीचे में भी अगर सिर्फ एक cover डाल रहे हैं तो single cover butt joint काते हैं इसको जो है कुछ इस तरीके से जो है join कर देंगे और इसको भी इस तरीके से हो जाएगा आपका single cover but joint हो गया अगर double cover but joint तो एक इधर जोड़ देंगे और इसको extend करके nut bolt से कस कश देंगे तो ये क्या हो गया ये आपका figure हो गया but current का किसका हो गया but joint का जो है इह figure हो गया इधर से या तो tensile load link देंगे plate पे या फिर compressive load देंगे दोनों में से कोई एक ही load न प्रोवाइड करेंगे दोनों load तो प्रोवाइड करेंगे नहीं हना दोनों load हम लोग प्रोवाइड नहीं करेंगे तो इस तरीके से आपने यहां पे lap joint और butt joint के बीच में क्या देखा differences देखा अगर इससे related कोई भी आपका doubts रहता है कोई भी confusion रहता है तो आप comment box में comment करके जरूर बताइए और engineer plus app को अभी तक आपने download नहीं किया है तो download कर लेजए उस पर और भी कई सारे important notes वगेरा provides किये जाते हैं free study materials और कई सारे courses आपको देखने को मिल जाएगा जो आपके लिए helpful होंगे तो वह आप जाकर visit जरूर करें thank you